IPL 2018 दोनी की आतिशी पारी की दिगजोंने की जम कर तारीफ फैंस बोले माही जिन्दा है पंजाब और चन्नाई के बीच हुए IPL के 12 मैच में चन्नाई के कप्तान महिंदर सिंग दोनी भले ही अपनी टीम को जीत न गिला सके हो लेकिन उन्होंने अपने पूरे रंग दिखाते हुए शांदार बल्लेबाजी कर समा बांध दिया दोनी ने अपने पीठ दर्द के बावजूद 44 गेंदो पर शांदार 89 रन बनाए जिसने से 47 रन केवल आखिरी चार ओवर में बना कर पंजाब के खिलाडियों और फैंस को चिंता में डाल दिया था 198 रनों के लक्षे का पीछा करते हुए दोनी अपनी टीम का स्कोर केवल 1193 तक ही पहुँचा सके थे जिस से उनकी टीम चार रन से हार गई लेकिन इसके बावजूद दोनी की पारी ने सभी का दिल जीत लिया कई दिगर जोने दोनी की तारीफ की एक फैयन ने कहा कि पहले कहते थे एक था दोनी अब कहते हैं दोनी जिन्दा है दोनी को पीट में दर्ब्ध के कारण बल्लेबाजी में परिशानी हो रही थी लेकिन वे एक रीज पर डटे रहने के बावजूद अपनी टीम की नए या पार नहीं करा सके उन्होंने 44 गेंद का सामना करते अपनी पारी में 6-4 के और 5-6 के जड़े अन्तिम पांच ओवर में चैननाई सुप्रकिंग्स को जीत के लिए 76 रन की दर्कार थी जो दोनी की परिशानी को देखते हुए असंभव ही दिख रहा था 18 हुए और 19 वे ओवर में 19-19 रन जोडने के बावजूद उन्हें अन्तिम 6 गेंद में 17 रन चाहिए थे पहले पंजाब को 200 से कम स्कोर पर रोका फिर दोनी की पारी ने तो गेल की पारी को भुलवा ही दिया मैच के बाद प्रतिक्रिया देते हुए दोनी ने कहा कि पंजाब की ओर से उंदा गिंद बाजी की गई जिसके चलते हम हार गए दोनी से जब पूछा गया कि पीट दर्द के बाद भी वे लौफटेड शॉट कैसे माच रहे थे तो दोनी ने कहा दर्द के कारण पीट की स्थिती काफी खराब है लेकिन भगवान ने मुझे ताकत दी है और शॉट खेलने के लिए मुझे पीट का ज्यादा इस्तिमाल करने की जरूरत नहीं मेरे हाथ ये काम कर सकते हैं दोनी ने हाला कि कहा कि यह बहुत गंभीर चोट नहीं है दोनी की इस पारी की तारीफ सोशल मीडिया पर जम कर हुई फैंस तो तारीफ करी रहे थे कई दिगर जोंने भी दोनी की तारीफ की कॉमेंटेटर्स भी उनकी तारीफ से बच नहीं सके संजे मांजरेकर ने अपने ट्वीट में दोनी को विजेधा करार दिया इस बार के IPL में चेन्नाई की यह पहली हार है इस से पहले हुए दोनों मैचों में टीम ने हारते हुए मैच जीत हासिल की थी लेकिन इस मैच में ऐसा नहीं हो सका